अपना इलेक्शन जीतने के बाद अली बाबा कल पहली बार Gulbarga में अपना कदम रख रहे हैं।
मैं तमाम साहिब के चाहने वालों से अपील और गुजारिश करता हूं कि कल आप कसीर से कसीर तादाद में आप आएँ। उनका बहुत ही शानदार अंदाज में वेलकम किया जा रहा है।
नॉर्थ Karnataka की एक ताकत बनकर Karnataka स्टेट वक्फ बोर्ड के मेंबर बने हैं।
जो हक की राह में है उन्हें कौन रोकेगा, जहां भी सैयद अली अल हुसैनी चले वही राह रोशन होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वफ्त की ज़मीन पर है शैतानों की नज़र, आप लड़े हैं, आप जीते हैं, अब शुरू है आपका सफ़र। मैं सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रिया अदा करता हूँ और सैयद अली अल हुसैनी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ जो Karnataka स्टेट वक्फ बोर्ड का इलेक्शन जीते हैं। जीतने के बाद वो कल यानी संडे के दिन 24 नवंबर को Gulbarga आ रहे हैं। वो Gulbarga 4 बजे पहुंचेंगे। मैं तमाम साहिब के चाहने वालों से अपील और गुजारिश करता हूं कि कल आप कसीर से कसीर तादाद में आप आएँ। उनका बहुत ही शानदार अंदाज में वेलकम किया जा रहा है। ये Gulbarga के लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है जिस तरीके से सैयद अली अल हुसैनी साहब की जीत हुई है। ये वक्त की ज़रूरत है। मैं तो कहता हूं कि फ़ख्र Gulbarga है साहब जो इलेक्शन जीते हैं। कल इनका जो रूट है आने का, कल नागरेश्वर स्कूल के पास वो आएंगे, वहाँ पर तमाम लोग जमा हो, वहाँ पे उनका एक बहुत ही शानदार अंदाज में वेलकम किया जाएगा। फिर उसके बाद उन्हें नागवेश्वर स्कूल से होते हुए मिजगोरी, मिजगोरी से मुस्लिम चौक, मुस्लिम चौक से जलालवाड़ी, जलालवाड़ी से हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के Darga पर जाएंगे। ये उनका रूट है। मैं आपके मीडिया के माध्यम से police डिपार्टमेंट से भी ये कहना चाहता हूँ, इंटीमेशन देना चाहता हूँ कि कल इस तरीके का उनका रूट है। कल आप लोग वहाँ भी तैयारी करें। हमारे तमाम लोग भी आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपको इसकी डिटेल देंगे। इस मौके पे मैं तमाम Gulbarga के social activist, political, non political लोग, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, टीचर्स, Gulbarga के तमाम जिम्मेदारान सबसे गुजारिश करता हूं कि आप लोग आएँ। ये हमारे लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है। बहुत ही कल का दिन Gulbarga शहर के लिए खुशी का दिन है जो साहब कल Gulbarga आ रहे हैं। मैं फिर एक बार साहब को दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद देता हूं और ये शेर कहते हुए अपनी बात को ख़त्म करता हूं। जो हक की राह में है उन्हें कौन रोकेगा, जहां भी सैयद अली अल हुसैनी चले वही राह रोशन होगी। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।
नहीं तेरा नशेमन खिज़्र सुल्तानी की गुम्मत पर, नहीं तेरा नशेमन खिज़्र सुल्तानी की गुम्मत पर, तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, पहाड़ों की चट्टानों पर। मैं हाफिज़ सैयद अली अल हुसैनी साहब सज्जाद नशीन बारगाह बंदा नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के सबसे पहले उन्हें मुबारकबाद देता हूँ। अली बाबा को जो एक बेहतरीन थोड़े से पीरियड में, आठ दस दिन के पीरियड में, जबकि खुसरो बाबा का विसाल हुआ था, उसके बाद कोशिश कर कर नॉर्थ Karnataka की एक ताकत बनकर Karnataka स्टेट वक्फ बोर्ड के मेंबर बने हैं। इंशाअल्लाह चेयरमैन का इलेक्शन होगा तो हमें उम्मीद है नॉर्थ Karnataka वालों को हक दिया जाएगा और उन्हें चेयरमैन बनाया जाएगा। इसी के साथ मैं आप तमाम लोगों के सामने वाज़े करूँ कि अपना इलेक्शन जीतने के बाद अली बाबा कल पहली बार Gulbarga में अपना कदम रख रहे हैं। तो मैं तमाम Gulbarga वालों से मेरी जानिब से और नौजवानों की जानिब से ये आपसे अपील कर रहा हूँ कि अली बाबा कल ठीक चार बजे चार बजे Gulbarga शरीफ को तशरीफ़ ला रहे हैं नागरेश्वर स्कूल के पास। पहले वो तमाम लोग हम हमारे साथी जमा होंगे, वहाँ से अली बाबा M A T cross, Mijgori cross, Mijgori से मुस्लिम चौक, मुस्लिम चौक से Darga जाएंगे। Darga पर वहाँ पर एक स्टेज बनाया जाएगा, जो तमाम लोग जो आने वाले हैं, जो बाबा को गुलपोशी करने वाले हैं, वो तमाम लोगों के लिए बाबा वहाँ पर मिलेंगे। तो मैं तमाम नौजवानों से गुजारिश कर रहा हूँ कि आप लोग जितने ज़्यादा तादाद में हो उतनी ज़्यादा तादाद में अली बाबा के साथ Darga तक आएँ और अली बाबा को मुबारकबाद दी जाए, क्योंकि ऐसे माहौल में जब वक्फ बोर्ड को लूटा लूटे जाने का बिल आ रहा है, ऐसे माहौल पर जब Modi गवर्नमेंट वक्फ बोर्ड के ऊपर दबाव डाल रही है, वैसे वैसे माहौल में नॉर्थ Karnataka में जबकि सबसे ज़्यादा दरगाहें हैं, मस्जिदें हैं, वैसे वैसी चीज़ों को प्रोटेक्ट करने के लिए अली बाबा को हम तमाम लोग दुआ करें हैं, उनके लिए उनको जिताए हैं और अली बाबा हमारी आवाज़ बनेंगे इंशाअल्लाह। तो अली बाबा पहली बार Gulbarga आ रहे हैं। मैं तमाम लोगों से फिर से गुजारिश करता हूं कि ये जो रोड मैप दिया गया है वहाँ पर आप लोग आएँ, आकर अली बाबा की गुलपोशी शालपोशी जो करना है कर सकते हैं।